हलो व्यूवर्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ पूजा लूत्रा और आज मैं आपको बताऊंगी हाई ब्लड प्रेशर को कम करने के, उसे कंट्रोल में करने के कुछ आसान और असरदार घरेली उपाई और नुस्के पहला उपाई इस प्रकार है, आप 7-8 तुलसी के पत्ते ले लीजे और 4 नीम के पत्ते ले लीजे, इन्हें अच्छे से धो कर आपको पीस लेना है और फिर तुलसी और नीम के पत्तों के पेस्ट में, एक चम्मच शहद मिला कर, रोज सुबा खाली पेट इसका सेवन करना है ये हाई ब्लड प्रेशर से चुटकारा पाने के लिए बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है नेक्स्ट रेमेडी के लिए आपको चाहिए नटमेक पाउडर, यानि जायफल पाउडर, दूद और शहद आप एक गलास गरम दूद में आधा चम्मच जायफल पाउडर और एक चम्मच शहद मिलाएए और रात को सोते समय इसका सेवन कीजिए बहुत फायदा होगा अगला उपाई इस प्रकार है आप एक चम्मच शहद, एक चम्मच अद्रक करस और एक चम्मच जीरा पाउडर को मिक्स करके दिन में दो बार इसका सेवन कीजिए, ये हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का एक मैजिकल फॉर्मिला है दोस्तों करी पत्ता भी हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बहुत ही हल्पफुल है रोज सुभा खाली पेट करी पत्ते का जूस पीने से बी पी बहुत ही जल्दी नॉर्मल हो जाता है आपको जूस कैसे बनाना है वो मैं आपको बता देती हूँ आपको 30-40 ग्राम करी पत्ते लेने हैं उन्हें अच्छे से धो लेना है और फिर उन्हें मिक्सी में पीस लेना है अब इस पेस्ट में आपको एक ग्लास पानी मिलाना है और आधा नीम्बू नी चोड़ना है इस जूस को आप डेली खाली पेट पीजिए बहुत ही फायदा होगा अगला उपाय है मेथी दाना एक चमच मेथी दाना आप रात को एक कप गरम पानी में भिगो कर रख दीजिए सुबा उठकर वो पानी पी लीजिए और मेथी दाना भी चबा कर खालीजिए यह आपके कॉलिस्ट्रोल को रिड्यूस करेगा ब्लड फ्लो को बढ़ाएगा और बीपी को भी कंट्रोल करेगा दोस्तों गालिक यानि लहसुन भी हमारे हाट की अच्छी सेहत के लिए एक टोनिक का काम करता है आप दो से तीन लहसुन की कलियों को एक गलास दूद में तब तक उबालिए जब तक की लहसुन की कलियां सौफ्ट ना हो जाए फिर इस दूद को पी लीजिए रोज इस रेमेडी को फॉलो कीजिए बहुत ही फायदा होगा तो ये थे हाई ब्लड प्रेशर को कम करने के कुछ आसान से कुछ असरदार घरेल उपाई और नुस्के आप इन में से एक या दो होम रेमेडीज को अपनी सुविधा के अनुसार चुन सकते हैं और उन्हें यूज़ कर सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक के बटन पर क्लिक करना मत भूलिए थमस अप का बटन दबाईए अपने फ्रेंड्स के साथ अपने रेलिटिव के साथ इस वीडियो को शेर जरूर कीजिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए अप्लोड की जानकारी आपको मिल सके एक और इंफोर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पस फिराऊंगी तब तक के लिए stay healthy, always be happy and take good care of yourself Thank you for watching my video. Bye!